इजी LEARNING में आप लोगों का स्वागत है। आइए देखते हैं हिंदी में जो है BIOLOGY के सौ क्वेश्चंस हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं जो एग्ज़ाम में अक्सर पूछे जाते हैं और एग्ज़ाम हर एक एग्ज़ाम में पूछे भी जा चुके हैं इससे क्वेश्चन। इस चैनल पे आप लोगों को इंग्लिश में वीडियो BIOLOGY का मिलेगा और हिंदी में, ये हिंदी में है। आप BIOLOGY के लिए इंग्लिश में जो है प्लेलिस्ट में जाके लूसेंट BIOLOGY की सीरीज़ देख सकते हैं। आइए हिंदी में देखते हैं सब महत्वपूर्ण क्वेश्चन वन बाई वन देखते हैं। देखिए, दही जमाने में किस सूक्ष्म जीव का प्रयोग किया जाता है? पहला देखिए, दही जमाने में किस सूक्ष्म जीव का प्रयोग किया जाता है? ए देखिए, इसका ए ऑप्शन है एसिटोबैक्टर। एसिडो एसिटोबैक्टर का प्रयोग किया जाता है दही जमाने में। अगला देखते हैं, नाइट्रोजन यौगिकरण में निम्नलिखित में से कौन सी फसल सहायक है? नाइट्रोजन यौगिकरण में जो होती है तो इसमें सी है फली। फली जो है नाइट्रोजन यौगिकरण में सहायक होती है। अगला देखते हैं, तीसरा देखिए, जंतुओं में फूट एवं माउथ रोग किसके कारण उत्पन्न होती है? इसका कारण क्या है? फूट और माउथ रोग उत्पन्न होने का कारण क्या है जंतुओं में? तो इसका डी ऑप्शन, विषाणुओं के कारण जो है जंतुओं में विषाणुओं के कारण जो है फूट एवं माउथ रोग, जिसे खुरपका या मुंहपका बोलते हैं, तो ये विषाणुओं के कारण होता है। अगला देखते हैं, इसमें बताना है निम्नलिखित में से कौन सा जीव चावल की फसल के लिए जैव उर्वरक का कार्य करता है? तो इसमें कौन सी फसल है? ए ऑप्शन देखिए, नील हरित शैवाल जो है, नील हरित शैवाल जीव जो है चावल की फसल के लिए जैव उर्वरक का कार्य करता है। आइए पांचवा क्वेश्चन देखते हैं, एथलीट फुट नामक बीमारी किसके कारण उत्पन्न होती है? एथलीट फुट नामक बीमारी किसके कारण उत्पन्न होती है? तो इसका बी ऑप्शन है कवक के कारण। देखिए अभी पीछे आया था ना, जंतुओं में जो है मुंह पका खुरपका, मुंह पका और खुरपका किसके कारण होता है? तो विषाणुओं के कारण होता है। उसको अच्छे से याद कर लीजिएगा, विषाणुओं के कारण होता है। देखिए यहाँ भी ये दो क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। एथलीट फुट नामक बीमारी किसके कारण उत्पन्न होती है? तो कवक के कारण। अगला आइए छठा क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वायु प्रदूषण का एक जैव सूचक है? तो इसमें कौन सा जैव सूचक है? फर्न है कि मनी प्लांट है कि लाइकेन है, कमरबेल? तो इसमें बी ऑप्शन है लाइकेन। लाइकेन जो होता है ये वायु प्रदूषण का सूचक होता है। आइए देखते हैं सातवां क्वेश्चन, वनस्पति जगत में निम्नलिखित में से किसको जल स्थलचर कहते हैं? मतलब उभयचर, जो जलचर भी जलचर भी हो स्थलचर भी हो। तो इसमें देखिए चार ऑप्शन है, शैवाल है, ब्रायोफाइटा है, फंगस है, टेरी टेरिडोफाइटा है। तो इसमें बताना है जो जलचर भी है और स्थलचर भी है, मतलब उभयचर है। सी देखिए इसमें ब्रायोफाइटा, ब्रायोफाइटा वनस्पति जगत में ब्रायोफाइटा जो है उभयचर है, जलचर है और स्थलचर दोनों है। अगला देखते हैं, तेल प्रदूषण के नियंत्रण में प्रयुक्त होने वाला सुपरबग क्या है? तेल प्रदूषण के नियंत्रण में प्रयुक्त होने वाला सुपरबग क्या है? देखिए इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, कवक विकृत है, कि जल पिस्सू है, कि जीवाणु विकृत है, कि शैवाल विकृत है। ये बहुत बार पूछा गया है। तो ये है जीवाणु विकृत।
बी ऑप्शन है इसका। तेल प्रदूषण के नियंत्रण में प्रयुक्त होने वाला सुपरबग क्या है? जीवाणु विकृत। अगला ये देखते हैं नवा क्वेश्चन, पान की लता में बनने वाली जड़ कौन सी होती है? तो इसमें चार दिए गए हैं, अवस्तंभ जड़ है कि आरोही जड़ है कि अनुलग्न जड़ है कि छायादार जड़ है। पान की लता में बनने वाली जड़ कौन सी है? तो इसका सी ऑप्शन है आरोही जड़। पान की लता में बनने वाली जड़ कौन सी है? आरोही जड़। आइए देखते हैं दसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा रूपांतरित तना है? इसमें बताना है कौन सा रूपांतरित तना है। पहला है गाजर है, दूसरा है नारियल है, तीसरा है शकरकंद है और चौथा है आलू है। तो इसमें देखिए डी ऑप्शन आलू। आलू जो है रूपांतरित तना है। देखिए पहले चारों ऑप्शन को देखिए, अगर चारों ऑप्शन अगर यह नहीं देख देखेंगे आप तो एग्जाम में आपको वहाँ कन्फ्यूजन पैदा हो जाएगा। लेकिन अभी चारों ऑप्शन देखिए, इसके बाद एक बार आप लोग ट्राई किया करिए, एक बार ट्राई करिए कि इसका क्या हो सकता है, खुद से दिमाग में सोचा करिए, फिर इसका गलत होगा तो याद हो जाएगा, अगर आपको पहले से पता होगा तो सही है। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा भाग फूल बनने की उद्दीपन ग्रहण करता है? निम्नलिखित में से कौन सा भाग फूल बनने की उद्दीपन ग्रहण करता है? तो इसमें देखिए तना है, शाखा है और तीसरा इसमें पर्ण है और चौथा है जड़ है। तो फिर से देखते हैं, पौधों का कौन सा भाग फूल बनने का उद्दीपन ग्रहण करता है? तो इसमें सी ऑप्शन है पर्ण। पर्ण जो है पौधों को फूल बनने का उद्दीपन ग्रहण करता है। देखिए जीव विज्ञान में भाषा पे भी ध्यान दीजिए, लैंग्वेज की क्वेश्चन की क्या है, अगर नहीं अभी समझेंगे तो एग्जाम में दिक्कत होगी। आइए देखते हैं बारहवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा पुष्प है? बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, विश्व में विश्व में सबसे बड़ा पुष्प कौन सा है? तो इसमें देखिए कमल है कि रिफ्लेसिया है कि सूर्यमुखी है कि ग्लोरी लिली है। तो इसमें देखिए रिफ्लेसिया है, बहुत बार पूछा गया है। आईईएस का एग्जाम हुआ तो इंडियन इंजीनियरिंग सर्विसेज में, उसमें भी पूछा गया 2013 में सेम क्वेश्चन। तो विश्व का सबसे बड़ा पुष्प कौन है? रिफ्लेसिया। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से किस एक की खेती पौधों का प्रतिरोपण करके की जाती है? तो इसमें यह है कि पहले उसको बीज लगाया जाता है, बीज डाल दिया जाता है मिट्टी में, फिर उसमें कुछ पौधे निकल आते हैं, फिर इसको उखाड़ के फिर लगाया जाता है। तो इसमें कौन सा है खेती पौधों का प्रतिरोपण करके लगाया जाता है? देखिए इसमें बताना मक्का है कि प्याज है कि सोरघम है कि सोयाबीन है। तो इसमें सी ऑप्शन प्याज। प्याज प्याज की एक ऐसी खेती है जिसका पौधों का प्रतिरोपण करके इसका पैदावार की जाती है। आइए देखते हैं चौदहवां क्वेश्चन, नाशपाती का कौन सा भाग खाया जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट है। गूदेदार पुष्प पुष्पासन है कि बीजाणु है कि फली है कि दोनों? दोनों बताना इसमें कौन सा, नाशपाती में कौन सा भाग खाया जाता है? तो ए ऑप्शन देखिए, गूदेदार पुष्पासन, गूदेदार पुष्पासन जो है नाशपाती में खाया जाता है। आइए देखते हैं पंद्रहवां क्वेश्चन, घट घटपर्णी के निम्नलिखित भागों में से कौन सा एक घट में रूपांतरित होता है? तो इसमें चार ऑप्शन देखिए, स्तंभ, अनुपर्ण, पत्ता या पर्णवृंत। पर्णवृंत। तो घटपर्णी के निम्नलिखित भागों में से कौन सा एक घट में रूपांतरित होता है? तो पत्ता, पत्ता जो है घट में रूपांतरित होता है। अगला देखते हैं, कुनैन किस पेड़ की छाल से निकलती है? देखिए कुनैन जो है किस पेड़ की छाल से निकलती है, बहुत पूछा जाता है। यूकेलिप्टस की नीम या सिनकोना या देवदार। तो इसका है बी, सिनकोना। सिनकोना से जो है कुनैन की कुनैन की छाल निकाली जाती है। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से किसमें प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत पाया जाता है? जिसमें जी चार ऑप्शन दिए हैं, देखिए उड़द में कि मदन मटर में या चना में या सोयाबीन में। किसमें जो है प्रोटीन का सर्वाधिक स्रोत पाया जाता है? तो इसमें डी है सोयाबीन। सोयाबीन जो है प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत है और जो सोयाबीन की सबसे ज़्यादा पैदावार जो है मध्य प्रदेश में होती है। भारत में किस राज्य में सबसे ज़्यादा सोयाबीन की पैदावार होती है? तो मध्य प्रदेश में। अगला देखते हैं, ये अगला देखते हैं, किस पादप को शाकीय भारतीय डॉक्टर कहते हैं? देखो किस पादप को शाकीय भारतीय डॉक्टर कहते हैं? देखिए इसमें आंवला है कि नीम है, आम या तुलसी, किसको बोलते हैं? इन चारों में किसको बोलते हैं शाकीय भारतीय डॉक्टर? तो इसमें ये आंवला, आंवला को जो है शाकीय भारतीय डॉक्टर कहा जाता है। इसमें विटामिन सी सबसे ज़्यादा होता है, विटामिन सी आंवले में बहुत पाया जाता है। आइए देखते हैं, केसर मसाला बनाने के लिए पौधों का निम्नलिखित में से कौन सा भाग उपयोग में लाया जाता है? तो इसमें देखते हैं पत्ती लाया जाता है कि पंखुड़ी लाया जाता है, बाह्यदल लाया जाता है कि वर्तिकाग्र लाया जाता है। केसर बनाने में पौधों का कौन सा भाग लाया जाता है? तो इसमें डी है स्टिग्मा, वर्तिकाग्र जो है केसर में, केसर बनाने में जो पौधों का वर्तिकाग्र स्टिग्मा जो है प्रयोग में लाया जाता है। आइए देखते हैं अगला बीसवां क्वेश्चन, प्रकाश संश्लेषण में पौधे कौन सी गैस का अवचूषण करते हैं? कौन सी गैस का अवशोषण अवचूषण करते हैं, मतलब कौन सी गैस जो है अपने अंदर लेते हैं, मतलब अवशोषण करते हैं, और कौन सी उत्सर्जित करते हैं। देखिए तो इसमें यहाँ पूछा गया है कौन सा मतलब अवचूषण करते हैं, तो इसमें देखिए चार ऑप्शन दिया है, carbon dioxide, nitrogen, oxygen, hydrogen. तो ये पौधे जो है कार्बन डाइऑक्साइड जो है अवशोषित करते हैं और ऑक्सीजन को छोड़ते हैं। आइए देखते हैं कि इक्कीस नंबर, इक्कीस क्वेश्चन, ट्वेंटी वन, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में मुक्त होने वाली ऑक्सीजन कहाँ से आती है? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में मुक्त होने वाली ऑक्सीजन कहाँ से आती है, किससे आती है? देखिए कार्बन डाइऑक्साइड से आती है ऑक्सीजन, की जल से आती है, कि पर्णहरित से के टूटने से आती है, कि वायुमंडल से। तो प्रकाश संश्लेषण क्रिया में मुक्त होने वाली ऑक्सीजन कहाँ से आती है? बी ऑप्शन, जल से आती है, जल से आती है। बहुत इंपॉर्टेंट। आइए देखिए इक्कीस नंबर, बाईस नंबर देखते हैं। प्रकाश अनुवर्ती संचलन किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? प्रकाश अनुवर्ती, प्रकाश अनुवर्ती संचलन किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? तो इसमें चार ऑप्शन देखिए, एथिलीन, जिब्रेलिन, ऑक्सिन, साइटोकाइनिन। तो प्रकाश अनुवर्ती संचलन किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? ऑक्सिन के द्वारा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भी ये। आइए देखते हैं तेईस नंबर। देखिए ये वीडियो थोड़ा लंबा होगा क्योंकि सौ क्वेश्चन है, इसको कवर करेंगे नहीं, इसको दो तीन पार्ट में करेंगे तो फिर लोगों को दिक्कत होती है। देखिए पेड़ों की पत्तियों में पाए जाने वाला हरा पदार्थ क्या कहलाता है? पेड़ों की पत्तियों में पाए जाने वाला हरा पदार्थ क्या कहलाता है? आइए देखते हैं। देखिए इसमें पहला है हीमोग्लोबिन है, कि लाइकोपिन है, कि क्लोरोफिल है, या कोई नहीं है। तो इसमें बी ऑप्शन है क्लोरोफिल। जो पेड़ों की पत्तियों में पाए जाने वाला हरा पदार्थ क्या है? क्लोरोफिल है। आइए देखते हैं चौबीस नंबर, पशुओं में हीमोग्लोबिन के सदृश पौधों में कौन सा अणु होता है? तो देखिए जैसे जैसे पशुओं में हीमोग्लोबिन होता है वैसे पौधों में क्या होता है? तो आइए चार ऑप्शन देखते हैं। देखो पहला है केरोटीन है, दूसरा है सेलुलोज है, तीसरा है साइटोक्रोम है, चौथा है क्लोरोफिल। क्लोरोफिल। तो पौधों में जैसे हीमोग्लोबिन होता है वैसे जैसे पशुओं में हीमोग्लोबिन होता है पौधों में वैसा क्या होता है? डी ऑप्शन, वैसे क्लोरोफिल होता है। पौधों में क्लोरोफिल पाया जाता है और, और पशुओं में हीमोग्लोबिन। अगला देखते हैं, अगला देखते हैं पच्चीस नंबर, कौन सा जीवित ऊतक उच्च वर्गीय पौधों के जैविक पोषक वाहक का कार्य करता है? कौन सा जीवित ऊतक उच्च वर्गीय उच्च वर्गीय पौधों में जैव जैव पोषक वाहक का कार्य करता है? तो इसमें क्या है? फ्लोएम। फ्लोएम जो है जीवित ऊतक वर्गीय पौधों में जैव पोषक वाहक का कार्य करता है। फ्लोएम का काम क्या होता है?
पत्तियों से भोजन ला के पहुंचाना। तो ये फ्लोएम जो होता है भोजन के लिए, जाइलम जो होता है जल के लिए। आइए अगला देखते हैं छब्बीस नंबर, निम्नलिखित में से किस एक भारतीय वैज्ञानिक ने पादपों में जल की लंबी दूरी की अघि अभिगमन का सिद्धांत प्रस्तुत किया था? बहुत इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से किस एक वैज्ञानिक, भारतीय वैज्ञानिक ने पादपों में जल की लंबी दूरी के अधिगमन का सिद्धांत प्रस्तुत किया था? तो ये कौन थे? देखिए इसमें चार ऑप्शन हैं, जेसी बॉस, पी महेश्वरी, तीस बीरबल साहनी और इसके बाद एन एस परिहार। तो इसमें है जेसी बोस। जेसी बोस जो है भारतीय वैज्ञानिक थे जिन्होंने पादपों में जल की लंबी दूरी के अधिगमन का सिद्धांत प्रस्तुत किया था। आइए देखते हैं सत्ताईस नंबर, किसके द्वारा अनुवांशिक विज्ञान को अनुवांशिकी कहा गया? इसमें देखते हैं किसके द्वारा अनुवांशिकता के विज्ञान को अनुवांशिकी कहा गया। इसमें मेंडल है, मुलर है, कॉरेंस है, वाटसन। तो इसमें वाटसन, वाटसन द्वारा है अनुवांशिकता के विज्ञान को अनुवांशिकी कहा गया। वाटसन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला देखते हैं, किसकी उपस्थिति के कारण किसी पादप कोशिका और पशु कोशिका में अंतर पाया जाता है? किसकी उपस्थिति के कारण पादप कोशिका और पशु कोशिका में अंतर पाया जाता है? तो यही चार ऑप्शन देखते हैं। इसमें क्लोरोप्लास्ट के कारण या कोशिका कला के कारण या कोशिका भित्ति के कारण या केंद्रक नाभिक के कारण। तो इसमें जो होता है बी ऑप्शन, कोशिका भित्ति। देखिए कोशिका भित्ति की उपस्थिति के कारण किसी पादप कोशिका और पशु कोशिका में अंतर पाया जाता है। अगला देखते हैं, डीएनए के द्विहेलिक्स प्रारूप को पहली बार किसने प्रस्तावित किया था? डीएनए के द्विहेलिक्स प्रारूप को किसने प्रस्तावित किया था? पहला देखते हैं, वाटसन एवं क्रिक ने किया था, या फिशर एवं हाल हाल्डेन ने किया था, या लैमार्क एवं डार्विन ने किया था, या ह्यूगो डिब्रीज ने किया था। तो डीएनए का द्विहेलिक्स प्रारूप पहली बार कौन प्रस्तुत किया था? ए ऑप्शन देखिए, वाटसन एंड क्रिक ने। वाटसन एंड क्रिक ने जो है डीएनए के द्विहेलिक्स प्रारूप को प्रस्तुत किया था। आइए तीस तीसवा नंबर देखते हैं, निम्नलिखित पोषकों में से कौन सा एक पौधों की कोशिका भित्ति का एक संरचनात्मक घटक है? तो इसमें बताना है, देखिए इसमें चार ऑप्शन दिए हैं, मैग्नीज है, फास्फोरस है, पोटेशियम है, कैल्शियम है। तो इसमें बताना निम्नलिखित पोषक तत्वों में कौन सा एक पौधों की कोशिका भित्ति का एक संरचनात्मक घटक, कोशिका भित्ति का संरचनात्मक घटक कौन होता है पौधों में? ए ऑप्शन मैग्नीज। मैग्नीज जो है कोशिका भित्ति का एक संरचनात्मक घटक है, कोशिका भित्ति की एक संरचनात्मक घटक है। आइए अगला देखते हैं, इकतीस नंबर, मुख्यतः मैनग्रोव वाले ज्वरीय वन कहाँ पाए जाते हैं? देखिए मैनग्रोव वाले कहाँ पाए जाते हैं? पहला देखते हैं, नागार्जुन सागर में, सुंदरबन डेल्टा में, नर्मदा बेसिन में या रंगन ठिट्टू पश्चिम बिहार में। इसका आंसर तो हमें लग रहा है सबको पता होगा, सी ऑप्शन है। मैनग्रोव वाले ज्वरीय वन कहाँ पाए जाते हैं? सुंदरबन की डेल्टा में।
आइए अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा पौधा मरु मरु मरुद्र भिद्र है? मरुद्भिद है, इसमें देखिए सरसों है कि अमरबेल है कि करील है कि नीम है। तो इसमें देखिए कौन सा निम्नलिखित में से कौन सा पौधा मरुद्र भिद भिद्र है? तो इसमें जो है करील, करील जो है मरुद्र मरुद्र भिद्र है। इसका थोड़ा वर्ड देखिए, वर्ड थोड़ा सा वो अजीब सा है, इसको देख लीजिए अच्छे से। तो इसका आंसर क्या है? करील। आइए देखते हैं तैंतीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे अधिक स्थिर परितंत्र है? पारिस्थितिकी तंत्र इसमें से कौन सा सबसे स्थिर है? तो इसमें बताना है चारों में से महासागर सबसे स्थिर है कि रेगिस्तान है कि वन है कि पर्वत है। इसका ए ऑप्शन है महासागर सबसे स्थिर पारिस्थितिकी तंत्र है। आइए अगला देखते हैं चौंतीस नंबर, भारत में पारिस्थितिकी असंतुलन का निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रमुख कारण है? इसमें बताना है कि भारत में पारिस्थितिकी असंतुलन का एक प्रमुख कारण कौन सा है? वन उन्मूलन है कि मरुस्थलीकरण है, बाढ़ एवं अकाल है कि वर्षा का परिवर्तन है। तो इसमें जो है वन उन्मूलन ए ऑप्शन है। भारत में पारिस्थितिकी असंतुलन का क्या कारण है? वन वन उन्मूलन। आइए अगला देखते हैं, वह वर्णक जो वनस्पति को पराबैंगनी किरणों के दुष्प्रभाव से बचाता है। कौन सा वर्णक है जो वनस्पति को पराबैंगनी किरणों से बचाता है? चारों और चार ऑप्शन देखते हैं। क्लोरोफिल है कि कैरोटीनाइड है कि फाइकोसाइनिन है या प्ला प्लास्टिड है, प्लास्टिड। देखिए तो कौन सा वर्णक है जो वनस्पति को पराबैंगनी किरणों से दुष्प्रभाव से बचाता है? तो सी है फाइकोसाइनिन। फाइकोसाइनिन वनस्पति को जो है पराबैंगनी किरणों के दुष्प्रभाव से बचाता है। अगला देखते हैं आइए, भारत में धारणीय विकास के दृष्टिकोण से विद्युत उत्पाद का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है? भारत में धारणीय विकास के दृष्टिकोण से विद्युत उत्पाद का सबसे अच्छा स्रोत, देखिए चार ऑप्शन देखते हैं पहले, कोयला है कि जल विद्युत है, खनिज तेल व गैस है कि परमाणु ऊर्जा। तो जल विद्युत, भारत में धारणीय विकास के दृष्टिकोण से विद्युत उत्पाद का सबसे अच्छा स्रोत कौन है? जल विद्युत। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी हरित गैस नहीं है? इसमें बताना है कौन सी जो है हरित गैस नहीं है। तो इसमें देखिए carbon dioxide, nitrous oxide, methane या नाइट्रोजन, इनमें कौन सी जो है ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो इसमें जो है डी ऑप्शन नाइट्रोजन। नाइट्रोजन जो है हर ग्रीन हाउस गैस नहीं है, मतलब हरित गृह गैस नहीं है। तो इसमें Carbon dioxide, nitrous oxide, methane जो है हरित गृह गैस है। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन अधिकतम ध्वनि प्रदूषण का कारण है? इसमें देखिए अड़तीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन अधिकतम ध्वनि प्रदूषण का कारण है? पहले चारों ऑप्शन देखते हैं, भारी ट्रक यातायात, दूसरा है निर्वाचन सभाएँ, या तीसरा है पाप संगीत, या जेट उड़ान। तो अधिकतम ध्वनि प्रदूषण का कारण क्या है? डी ऑप्शन, जेट उड़ान। अगला उनतालीस नंबर देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा ईंधन न्यूनतम पर्यावरणीय प्रदूषण उत्पन्न करता है? इसमें बताना है इन चारों में से, जैसे पहला डीजल है, दूसरा केरोसिन है, और तीसरा हाइड्रोजन है, और चौथा कोयला है। इनमें सबसे न्यूनतम पर्यावरण प्रदूषण कौन उत्पन्न करता है? सी हाइड्रोजन। हाइड्रोजन इन चारों में जो है सबसे कम पर्यावरण पर्यावरणीय प्रदूषण उत्पन्न करता है। आइए चालीस नंबर देखते हैं, भूमिगत जल के प्रवाह के साथ नीचे की ओर बहने वाले प्रदूषकों को क्या कहते हैं? भूमिगत जल के प्रवाह के साथ नीचे की ओर बहने वाले प्रदूषकों को क्या कहते हैं? आइए देखते हैं पहले ऑप्शन चारों। पहला है निक्षालक, या दूसरा प्रदूषक, या तीसरा मिट्टी के कण, और चौथा है स्राव। तो इसमें भूमिगत जल के प्रवाह के साथ नीचे की ओर बहने वाले प्रदूषकों को क्या कहते हैं? निक्षालक, निक्षालक कहते हैं। आइए देखते हैं इकतालीस नंबर, रक्त में एंटीबॉडी एवं एंटीजन के अध्ययन को क्या कहते हैं? बहुत पूछा जाता है। रक्त में एंटीबॉडी और एंटीजन के अध्ययन को क्या कहते हैं? चारों ऑप्शन देखते हैं। पहले हिस्टोलॉजी कहते हैं कि गायनिकोलॉजी कहते हैं कि सीरोलॉजी कहते हैं कि BIOLOGY कहते हैं। रक्त में एंटीबॉडी और एंटीजन को क्या कहते हैं? अध्ययन को सीरोलॉजी कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट याद रखिएगा। हाँ देखिए बहुत इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है। हृदय का पहला प्रतिस्थापन किसके द्वारा किया गया था? हृदय का पहला प्रतिस्थापन किसके द्वारा किया गया? चार ऑप्शन देखें, डाल डॉक्टर विलियम हार्वे, दूसरा है सर एफ जी हॉपकिंस, तीसरा है लुइस पास्चर, चौथा है डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड। तो इसमें हृदय का पहला प्रतिस्थापन जो है doctor Christian Barnard, D option सही है। डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड बहुत पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे के सारे इसमें जितने हैं। आइए देखते हैं तिरालीस नंबर देखते हैं, तिरालीस नंबर देखते हैं, किस वैज्ञानिक ने खोज की कि मलेरिया मच्छरों द्वारा होता है? किस वैज्ञानिक ने खोज की थी मलेरिया मच्छरों के द्वारा होता है? देखिए चार ऑप्शन दिए हैं। पहला है रोनाल्ड रॉस, दूसरा है सीवी रमन, तीसरा है ए फ्लेमिंग, चौथा है मैक्स प्लांक। तो किस वैज्ञानिक की खोज, किस वैज्ञानिक ने खोज की थी मलेरिया मच्छरों द्वारा होता है? तो रो, रोनाल्ड रॉस, रोनाल्ड रॉस ने जो है मलेरिया मच्छरों द्वारा होता है, इन्होंने खोज की थी। अगला देखते हैं, जन्म के बाद मानव के किस ऊतक में कोई कोशिका विभाजन नहीं होता है? जन्म के बाद मानव के किस ऊतक में कोई कोशिका विभाजन नहीं होता? देखते हैं, पहला कंकाल में, दूसरा तंत्रिका में, तीसरा जो है संयोजी में, चौथा जो है जनन में। तो ये है तंत्रिका, तंत्रिका ऊतक में कोई विभाजन नहीं होता है जन्म के बाद। जन्म के बाद जो जन्म के पहले जो भी विभाजन होता, होना होता है वो हो जाता है, लेकिन जन्म के बाद जो है तंत्रिका ऊतक में कोई भी कोशिका विभाजन नहीं होता। अगला देखते हैं, डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया था? देखिए डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया था? देखिए पहले देखते हैं, ल्यून हॉक ने दिया था कि सॉल्क ने दिया था, वाटसन व क्रिक ने दिया था कि डाल्टन ने। तो डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल कौन दिया था? सी ऑप्शन वाटसन व क्रिक ने दिया था डीएनए का डबल डबल हेलिक्स मॉडल, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला देखते हैं, नवजात शिशु के लिंग का निर्धारण किसके वंशानुगत हुए गुणसूत्र द्वारा किया जाता है? तो नवजात शिशु के लिंग का निर्धारण किसके वंशानुगत हुए गुणसूत्र द्वारा किया जाता है? तो देखिए पहला माता या पिता या माता की पिता या पिता का पिता। तो इसमें बी ऑप्शन है पिता। नवजात शिशु में जो है बच्चे के निर्धारण जो होते हैं पिता के गुणसूत्र द्वारा निर्धारित होता है। आइए अगला देखते हैं, शिशु की पितृत्व स्थापित करने के लिए निम्नलिखित में से किस एक तकनीकी का प्रयोग किया जाता है? शिशु का पितृत्व स्थापित करने के लिए निम्नलिखित में से किस एक तकनीकी का प्रयोग, देखिए इसमें प्रोटीन विश्लेषण है या गुणसूत्र गणन है या तीसरा है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग है, चौथा है डीएनए का मात्रात्मक विश्लेषण है। तो इसमें शिशु का पितृत्व स्थापित करने के लिए इसमें डीएनए फिंगरप्रिंट, डीएनए फिंगरप्रिंट का यूज किया जाता है। इसमें शिशु पितृत्व मतलब होता है जैसे कोई बच्चा अभी गायब हो जाता है तो उसके हकदार कई लोग आते हैं। अभी एक केस हुआ था मध्य प्रदेश में जिसके लिए कई लोगों ने दावा किया कि हाँ ये हमारी बच्ची है, ये हमारी बच्ची है। तो सबका डीएनए टेस्ट होता है। डीएनए टेस्ट होने से उसे पता चल जाता है कि इनकी बच्ची है कि नहीं है। तो डीएन डीएनए फिंगरप्रिंटिंग से जो है शिशु का पितृत्व का पता चल, पिता का पता चल जाता है। अगला ये देखते हैं, डीएनए अंगुली छाप का प्रयोग किसकी पहचान के लिए किया जाता है? देखिए अड़तालीस नंबर देखिए, डीएनए अंगुली छाप का प्रयोग किसकी पहचान के लिए किया जाता है? पहला है माता पिता, बलात्कारी, चोर और चौथा है उपर्युक्त सभी। सभी के लिए, जैसे किसी बच्चे की माता पिता का अगर कोई लोग दावा कर रहे हैं तो डीएनए टेस्ट किया जाता है। तो डीएनए अंगुली छाप का प्रयोग जो है इसमें माता पिता की पहचान के लिए, बलात्कारी की पहचान के लिए, चोर की पहचान के लिए, सबके लिए किया जाता है। आइए उनचास नंबर देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा मनुष्य में अवशेषी अंग नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा मनुष्य में अवशेषी अंग नहीं है? तो देखते हैं इसमें पहला ए ऑप्शन देखती है निकटिंग पर्दा या कर्णाभ मांसपेशियां या सामने वाला चपटे दांत या बर्मीफॉर्म एपे अपेंडिक्स।
अपेंडिक्स होता है। तो निम्नलिखित में कौन सा अवशेषी अंग नहीं है? तो इसमें देखिए सामने वाले चपटे दांत, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जो है मतलब ये अवशोषी अंग नहीं है, अवशेषी अंग नहीं है, मतलब जो फालतू के होते हैं। जैसे इसमें देखिए चौथा ऑप्शन देखिए, बर्मी फार्म एपेंडिक्स, अपेंडिक्स, इसके होने या न होने से कुछ कोई दिक्कत नहीं है। जैसे कर्णाभ मांसपेशियां, इसके होने या न होने से शरीर पर कोई देखिए पहला जिसमें है नेक्टेटिंग पर्दा, इसके होने या न होने से कोई भी शरीर पर असर नहीं पड़ेगा, लेकिन सामने वाला चपटे दांत नहीं होगा तो दिक्कत होगी। तो मनुष्य में अवशेषी अंग नहीं है तो सामने वाला चपटे दांत। आइए पचास नंबर देखते हैं, फिफ्टी क्वेश्चन देखते हैं। मच्छरों के नियंत्रण हेतु प्रयोग होने वाली कीटभक्षी मछली बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें देखते हैं कौन कौन सी मछलियां हैं। पहला है हिलसा है, दूसरा है लोबियो है, तीसरा है गेम्बूसिया है और चौथी है मिस्टन है। तो मच्छरों के नियंत्रण के लिए कौन सी कीटभक्षी मछली यूज की जाती है? तो इसमें सी ऑप्शन देखिए, गेम्बूसिया। गेम्बूसिया जो है मच्छरों के नियंत्रण के लिए कीटभक्षी मछली है। अगला देखते हैं, पहला क्लोन पशु डाली कौन सा पशु था? पहला क्लोन पशु डाली कौन सा? पहला देखते हैं, कुत्ता था कि खरगोश था कि बिल्ली थी कि भेड़ थी? तो ये थी भेड़, डी ऑप्शन देखिए, पहला क्लोन पशु जो डॉली थी वो भेड़ थी। अगला आइए देखते हैं बावन नंबर, निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण गिरगिट रंग बदलता है? देखिए पहला हीमोग्लोबिन के कारण, दूसरा है वर्ण किलवक के कारण, तीसरा क्लोरोफिल के कारण, चौथा वातरंध्र के कारण। तो निम्नलिखित में किसकी उपस्थिति उपस्थिति के कारण गिरगिट जो है रंग बदलती है? तो बी ऑप्शन इसमें है वर्ण किलवक के कारण। वर्ण किलवक के कारण जो है उपस्थिति के कारण गिरगिट जो है अपना रंग बदलती है। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा जीव अपनी त्वचा से सांस लेता है? इसमें देखिए मछली लेता है, कबूतर लेता है, मेढक लेता है, तिलचट्टा लेता है। निम्नलिखित कौन सा जीव जो है अपनी त्वचा से सांस लेता है? तो इसमें सी ऑप्शन है मेढक। मेढक जो है अपनी त्वचा से सांस लेता है। आइए अगला देखते हैं चौवन नंबर, निम्नलिखित में से किस समूह के जीवों को डूबने से, निम्नलिखित में से किस समूह के जीवों के डूबने से, आइए चौवन नंबर फिर से देखते हैं, निम्नलिखित में से किस समूह के जीवों के डूबने से हुई मृत्यु का पता लगाने में महत्व है? तो ये देखते हैं पे लाइकेन, प्रोटोजोआ, साइनोजीवाणु या डाइटम। इसमें निम्नलिखित में से किस समूह के जीवों का डूबने से हुई मृत्यु का पता लगाने के लिए, अगर डूबने से मृत्यु हुई है उसका पता लगाने के लिए कौन से जीवों का प्रयोग करें? डाइटम, डी ऑप्शन। किस समूह के जीवों को डूबने से हुई मृत्यु का पता लगाने के लिए डाइटम। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला देखते हैं पचपन नंबर, तालाब और कुओं में निम्नलिखित में से किस एक को छोड़ने से मच्छरों को नियंत्रित करने में मदद मिलती है? अभी ये क्वेश्चन पूछ पीछे भी आया था कि कौन सी कौन सी जो है कीटभक्षी मछली है जो जो है मच्छरों को खा जाती है। तो इसमें देखिए पहला है केकड़ा, दूसरा है डॉग फ़िश, तीसरा है गैम्बूसिया और चौथा है घोंघा। तो इसमें सी ऑप्शन है गैम्बूसिया। गैम्बूसिया कीटभक्षी मछली है जो मच्छरों को खाती है। अगला देख छप्पन नंबर देखते हैं, भारतीय वन्य जीव के संदर्भ में उड्डयन व गुल या फ्लाइंग फॉक्स निम्नलिखित में से क्या है? पहला देखते हैं चमगादड़ है, दूसरा चील है, तीसरा है ब्लाक है, चौथा है गिद्ध है। तो भारतीय वन्य जीव के संदर्भ में उड्डयन वलगुल वलगुल जो है ये चमगादड़ है। ये ऑप्शन देखिए, भारतीय वन्य जीव के संदर्भ में फ्लाइंग फॉक्स जो है, फ्लाइंग फॉक्स उड्डयन वलगुल कौन सी है? चमगादड़ है। आइए देखते हैं सत्तावन नंबर देखते हैं, निम्नलिखित में से किस युग्म का विपरीत प्रकार का परिसंचरण तंत्र? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस युग्म का विपरीत प्रकार का परिसंचरण तंत्र है? पहला देखते हैं केचुआ और जोंक का, आदमी और व्हेल का, तीसरा कॉकरोच और सिल्वर फिश का, और चौथा जो है टेडपाल लार्वा और मत्स्य का। तो निम्नलिखित में से किस युग्म का विपरीत प्रकार का परिसंचरण है? तो ये कॉकरोच और सिल्वर फिश का, कॉकरोच और सिल्वर फिश का जो है विपरीत प्रकार का परिसंचरण तंत्र है। अगला देखते हैं अट्ठावन नंबर, निम्नलिखित में से किसके लिए मधुमक्खी प्रयोग में लाई जाती है? मधुमक्खी जो है किसका प्रयोग लाई जाती है? देखिए पहला रेशम कीट पालन में, मधुमक्खी पालन में, उद्यान कृषि में या मछली पालन में। तो मधु बी ऑप्शन देखिए, इसमें मधुमक्खी पालन, मधुमक्खी का प्रयोग क्या किसमें लाया जाता है? मधुमक्खी पालन में। आइए देखते हैं उनसठ नंबर, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? इंपॉर्टेंट है। देखिए पहला इसमें पैंक्रियाज है, दूसरा है बड़ी आंत, तीसरा है छोटी आंत, चौथा है आमाशय। तो पाचन तन, पाचन जो है मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग जो होता है छोटी आंत में संपन्न होता है। मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग जो है छोटी आंत में संपन्न होता है। अगला देखते हैं साठ नंबर, अधिकांश पोषक तत्व रक्त में कहाँ से अवशोषित किए जाते हैं? अधिकांश पोषक तत्व जो है रक्त में कहाँ से अवशोषित किए जाते हैं? बड़ी आंत से कि मुंह से कि छोटी आंत से, पेट से? तो इसका सी है छोटी आंत से। अधिकांश पोषक तत्व जो है रक्त में छोटी आंत से अवशोषित किए जाते हैं। आइए इकसठ नंबर देखते हैं, पाचन क्रिया में प्रोटीन निम्नलिखित में से किस पदार्थ में बदल बदल जाते हैं? पाचन क्रिया में प्रोटीन निम्नलिखित में से किस पदार्थ में बदल जाते हैं? तो पहला देखते हैं वसा में, दूसरा है ग्लूकोज में, तीसरा है अमीनो अम्ल में या शर्करा में। प्रोटीन जो है किस पदार्थ में बदल जाते हैं पाचन क्रिया में? अमीनो अम्ल में। अमीनो अम्ल में जो है प्रोटीन बदल जाता है पाचन क्रिया में। आइए बासठ नंबर देखते हैं। निम्नलिखित में से किनकी भित्तियों पर रक्त द्वारा डाले गए दबाव को रक्त दाब कहते हैं? देखिए निम्नलिखित में से किनकी भित्तियों पर रक्त द्वारा डाले गए दबाव को रक्त दाब कहते हैं? देखिए पहला हृदय, दूसरा सिरा, तीसरा धमनी, चौथा कोशिका। तो इसका आंसर है सी धमनी। धम, धमनी भित्तियों पर रक्त द्वारा डाले गए दाब को रक्त कहते हैं। धमनी भित्तियों पर जो है रक्त दबाव डालता है उसी को हम कहते हैं रक्त दाब। आइए तिरसठ नंबर देखते हैं। तिरसठ नंबर देखते हैं, निम्नलिखित में किसकी सहायता से रक्त द्वारा ऑक्सीजन ले जाया जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से किसकी सहायता से रक्त द्वारा ऑक्सीजन ले जाया जाता है? तो देखिए पहला है लोहित कोशिकाएं, दूसरा है बिंबाणु या थ्रोम्बोसाइट, तीसरा है लसिकाणु या लिम्फोसाइट कहते हैं, या श्वेताणु या लाइकोसाइट्स कहते हैं। तो इसका है ए ऑप्शन लोहित कोशिकाएं। को लोहित कोशिकाओं से सहायता से रक्त द्वारा ऑक्सीजन ले जाया जाता है। लोहित कोशिकाओं की सहायता से रक्त द्वारा ऑक्सीजन ले जाया जाता है। आइए अगला देखते हैं चौंसठ नंबर। मानव शरीर में लाल रक्त का निर्माण कहाँ होता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मानव शरीर में लाल रक्त का निर्माण कहाँ पे होता है? हृदय में होता है कि तिल्ली में होता है कि यकृत में होता है कि अस्थिमज्जा में होता है? कहाँ होता है? तो इसका है डी ऑप्शन, अस्थिमज्जा में। मानव शरीर में जो है आरबीसी का, जिसे रेड ब्लड सेल कहते हैं, उसे आरबीसी का लाल रक्त कण का निर्माण कहाँ होता है? अस्थिमज्जा में। आइए अगला देखते हैं पैंसठ नंबर। जब कोई बाहरी पदार्थ मानव रुधिर प्रणाली में प्रविष्ट होता है तो प्रक्रिया कौन करता है? जब कोई बाहरी पदार्थ मानव रुधिर प्रणाली में प्रविष्ट होता है तो प्रतिक्रिया कौन करता है? देखते हैं आरबीसी प्रतिक्रिया करता है कि डब्ल्यूबीसी प्रतिक्रिया करता है कि पट्टिकाणु प्रतिक्रिया करता है कि जीवद्रव्य। तो इसमें डब्ल्यूबीसी व्हाइट ब्लड सेल जो होता है, जब कोई बाहरी पदार्थ मानव रुधिर प्रणाली में प्रविष्ट होता है तो प्रतिक्रिया कौन करता है? तो डब्ल्यूबीसी। अगला देखते हैं, मानव शरीर की किन कोशिकाओं में सबसे कम पुनर्योजन शक्ति होती है? कि मतलब वो रिकवरी करते हैं, अगर वो डैमेज हो जाते हैं कि अपने अंदर रिकवरी कर पाते हैं कि नहीं। तो मानव शरीर में किन कोशिकाओं में सबसे कम पुनर्योजन शक्ति होती है? देखते हैं, मस्तिष्क कोशिकाओं में, पेशी कोशिकाओं में, अस्थि कोशिकाओं में, यकृत कोशिकाओं में। तो इसमें है ए ऑप्शन, मस्तिष्क कोशिकाएं जो है सबसे कम पुनर्योजन शक्ति होती है। मस्तिष्क कोशिकाओं में सबसे कम पुनर्योजन शक्ति होती है। ये अपने आप अगर डैमेज होता है रिकवरी जल्दी नहीं होती है।
अगला देखते हैं, अपोहन जिसे डायलिसिस का प्रयोग किस क्रिया को पूरा करने के लिए किया जाता है? पहला है फेफड़ा, दूसरा है हृदय, तीसरा है यकृत, चौथा है वृक्क। देखिए अपोहन का प्रयोग किस किस किसको पूरा करने के लिए? तो ये ब्रिक ब्रिक अपोहन या डायलिसिस बोलते हैं, ब्रिक से होता है गुर्दा के गुर्दा के लिए प्रयोग किया जाता है अपोहन। आइए अगला देखते हैं, अड़सठ नंबर, गर्भाशय में शिशु के विकास की जानकारी हेतु किसका प्रयोग किया जाता है? पहला देखिए एक्सरे का प्रयोग किया जाता है, गामा किरणों का प्रयोग किया जाता है, अल्ट्रासाउंड का प्रयोग किया जाता है, अल्ट्रावायलेट किरणों का प्रयोग किया जाता है। तो गर्भाशय में शिशु के विकास की जानकारी के लिए जो है अल्ट्रासाउंड का प्रयोग किया जाता है। अगला देखते हैं, गाय और भैंस के थनों की दूध उतारने के लिए किस हार्मोन की सुई लगाई जाती है? पहला देखते हैं सापेटोट्रोपिन, दूसरा है ऑक्सीटोसिन है, और तीसरा है इंटरफेरॉन है, चौथा है इंसुलिन। तो गाय और भैंस के थनों को दूध उतारने के लिए जो है ऑक्सीटोसिन हार्मोन का प्रयोग किया जाता है। गाय और भैंस के थनों को दूध उतारने के लिए जो है ऑक्सीटोसिन हार्मोन का प्रयोग किया जाता है। आइए सत्तर नंबर देखते हैं, निम्नलिखित में से किसकी कुसंक्रिया के कारण मानव शरीर में मिक्सीडिमा मिक्सीडिमा जो है होता है? निम्नलिखित में से किसकी कुसंक्रिया के कारण मानव शरीर में मिक्सीडिमा होता है? तो देखिए पहला है अधिवृक्क ग्रंथि के कारण, दूसरा है अग्नाशय ग्रंथि के कारण, तीसरा है यकृत ग्रंथि के कारण, चौथा है अवटु ग्रंथि के कारण। तो इसमें इसका आंसर है डी, अवटु ग्रंथि के कारण। अवटु ग्रंथ की कुसंक्रिया के कारण मानव शरीर में जो है मिक्सोडेमा होता है। अगला देखते हैं इकहत्तर नंबर देखते हैं, निम्नलिखित में से किस कोशिका से इंसुलिन स्रावित होता है? पहला देखते हैं इसमें अल्फा कोशिका, दूसरा है डेल्टा कोशिका, तीसरा है तंत्रिका कोशिका, चौथा है बीटा कोशिका। तो इसका है बीटा कोशिका। बीटा कोशिका से जो है इंसुलिन स्रावित होती है, बीटा कोशिका से जो है इंसुलिन स्रावित होती है। अगला देखते हैं बहत्तर नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ मानव शरीर में सबसे कठोर होता है? तो देखिए उस्थि है या दंत वल्क है या दंत धातु है, तीसरा है, चौथा है नख है। तो निम्नलिखित में से कौन सा मानव शरीर में सबसे कठोर है? तो ये है दंत वल्क। दंत वल्क जो है मानव में सबसे कठोर होता है, इसे इनामेल बोलते हैं। दंत वल्क जो है इनामेल सबसे कठोर होता है मानव शरीर में। अगले देखते हैं, मानव शरीर में कौन सी ग्रंथि ऐसी है जिसका संबंध शरीर को उत्तेजना से है? तो इसमें देखिए पहला औटू ग्रंथि है, तीसरी है अग्नाशय ग्रंथ, चौथी है तो ये पहली औटू ग्रंथ है, दूसरी अग्नाशय है, तीसरी अधिवृक्क ग्रंथ है, चौथी है पीयूष ग्रंथ। तो मानव शरीर में कौन सी ऐसी ग्रंथ है जिसका संबंध शरीर की उत्तेजना से है? तो इसमें है अधिवृक्क ग्रंथ। अधिवृक्क ग्रंथ जो है इसका संबंध जो है शरीर की उत्तेजना से है। अगला देखते हैं, आँख के रेटिना की परंपरागत कैमरे के निम्नलिखित में से किस भाग से तुलना की जा सकती है? आँख के रेटिना की परंपरागत, जो परंपरागत कैमरा है, उसकी आँख के रेटिना के किस भाग से तुलना की जा सकती? पहला फ़िल्म है, दूसरा है लेंस है, तीसरा है शटर है, चौथा है आवरण है। तो ये ए फ़िल्म, आँख की रेटिना की परंपरागत कैमरे से जो है किस भाग से फ़िल्म की तुलना की जा सकती है? फ़िल्म की तुलना। आइए देखते हैं पचहत्तर नंबर। मानव शरीर के किस अंग में लसिका कोशिकाएँ बनती हैं? पहला है यकृत में, दीर्घ अस्थि में, तीसरा है अग्नाशय में, चौथा है तिल्ली में। तो कहाँ बनती है? डी है, इसमें बी ऑप्शन है दीर्घ अस्थि। मानव शरीर के दीर्घ अस्थि में, दीर्घ अस्थि अंग में लसिका कोशिकाएँ बनती हैं। लसिका बहुत इंपॉर्टेंट कहाँ बनती है? दीर्घ अस्थि में बनती है। आइए छिहत्तर नंबर देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक अंग वसा का भंजन कर कोलेस्ट्रॉल उत्पन्न करता है? पहला है आंत, दूसरा है यकृत, चौथा है फुसफुस, चौ, चौथा है वृक्क। पहला है आंत, दूसरा है यकृत, तीसरा है फुसफुस, चौथा है वृक्क। तो निम्नलिखित में से कौन सा अंग जो है वसा का भंजन कर कोलेस्ट्रॉल उत्पन्न करता है? जिसका आंसर है बी, यकृत। यकृत जो है वसा का भंजन कर कोलेस्ट्रॉल उत्पन्न करता है। अगला, मानव शरीर में पुच्छ कौन सी संरचना से संलग्न होता है? पहला है बृहदांत्र, दूसरा है क्षुद्रांत, तीसरा है पित्ताशय और चौथा है आमाशय। मानव शरीर में पुच्छ कौन सी संरचना से संलग्न होता है? तो ये होता है बृहदांत्र जो होती है ये मानव शरीर में पुंछ जो है बृहदांत संरचना से संलग्न होता है। आइए देखते हैं अठहत्तर नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी शर्करा तत्काल ऊर्जा प्रदान करती है? पहला है लैक्टोज, दूसरा है सेलुलोज, तीसरा है माल्टोज और चौथा है ग्लूकोज। तो इसमें है ग्लूकोज। ग्लूकोज शर्करा जो है तत्काल ऊर्जा प्रदान करती है। अगला देखते हैं, एथलीट को निम्नलिखित में से किससे जल्दी और ज़्यादा ऊर्जा मिलती है? पहला है वसा, दूसरा है विटामिन, तीसरा है प्रोटीन और चौथा है कार्बोहाइड्रेट। तो एथलीटों को किससे जो है जल्दी और ज़्यादा ऊर्जा मिलती है? तो कार्बो कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट से एथलीटों को जो है जल्दी और ज़्यादा ऊर्जा मिलती है। अगला देखते हैं अस्सी नंबर, निम्नलिखित में से किसमें प्रोटीन का सबसे अधिक स्रोत पाया जाता है? तो इसमें उड़द बताना है, दूसरा चना है, तीसरा मटर है, चौथा सोयाबीन है। तो सोयाबीन, सोयाबीन में सबसे ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है, क्वेश्चन पीछे भी आया था। तो भारत में किस राज्य में सबसे ज़्यादा सोयाबीन होता है? तो ये मध्य प्रदेश में होता है। अगला देखते हैं इक्यासी नंबर, निम्नलिखित में से किसे रक्षात्मक पदार्थ कहा जाता है? पहला विटामिन, दूसरा प्रोटीन, तीसरा कार्बोहाइड्रेट, चौथा वसा। तो इसमें जो है रक्षात्मक पदार्थ किसे कहा जाता है? विटामिन को। विटामिन को जो है रक्षात्मक पदार्थ कहा जाता है। अगला देखते हैं, प्रातःकाल धूप में मानव शरीर में निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन उत्पन्न होता है? प्रातःकाल धूप में मानव शरीर में निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन उत्पन्न होता है?
तो देखिए ये विटामिन ए है, विटामिन बी है, विटामिन सी है, विटामिन ई। तो इसमें कौन सा है? डी ऑप्शन, विटामिन ई। प्रातःकाल धूप में मानव शरीर में जो है विटामिन ई विटामिन उत्पन्न होता है। अगला देखते हैं तिरासी नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन की खून के जमने में सहायक होता है? तो vitamin A, vitamin C, vitamin E, vitamin vitamin K. देखिए निम्नलिखित में से, देखिए डी ऑप्शन है, विटामिन के वहाँ होना चाहिए था। निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन खून को जमने में सहायता सहायक होता है? तो विटामिन के, इसमें डी ऑप्शन देख लेकिन विटामिन के है वहाँ, ई नहीं, विटामिन के खून को जमने में सहायक होता है। आइए चौरासी नंबर देखते हैं, हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए कौन सा खनिज आवश्यक होता है? पहला सोडियम, दूसरा गंधक, तीसरा पोटेशियम, चौथा लोहा। तो हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए सी ऑप्शन पोटेशियम, हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए पोटेशियम खनिज आवश्यक होता है। आइए देखते हैं पचासी नंबर, निम्नलिखित में से किसकी जांचने के लिए एलिसा टेस्ट किया जाता है? तो पहला है सूजाक, दूसरा है मधुमेह, चौथा है तपेदिक और चौथा है एड्स। तीसरा तपेदिक, चौथा एड्स। तो एलिसा टेस्ट किस लिए किया जाता है? तपेदिक के लिए, टीबी के लिए जिसे बोलते हैं, ट्यूबरक्लोसिस जो है तपेदिक के लिए जो है एलिसा टेस्ट किया जाता है। आइए छियासी नंबर देखते हैं, गुर्दा पथरी का पता लगाने के लिए किस गुर्दा पथरी का किस प्रतिबिंबी यंत्र का प्रयोग किया जाता है? पहला है टोमोग्राफी, चौथा दूसरा है, पहला है टोमोग्राफी, दूसरा है सिटी स्कैन, तीसरा है अल्ट्रासाउंड और चौथा है सिटी स्कैन। तो इसमें जो है सिटी स्कैन, गुर्दा पथरी का पता लगाने के लिए सिटी स्कैन का प्रयोग किया जाता है। गुर्दा पथरी, देखिए इसमें ये गलत दिया है, गुर्दा पथरी का पता, इसमें आंसर इसमें गलत दिया है। देखिए गुर्दा पथरी का पता लगाने के लिए जो है अल्ट्रासाउंड, सी ऑप्शन है, अल्ट्रासाउंड किया जाता है। गुर्दा पथरी का पता लगाने के लिए क्या किया जाता है? अल्ट्रासाउंड। आइए अगला देखते हैं, आइए अगला देखते हैं सत्तासी नंबर, पूर्ण स्मृति लोप को निम्नलिखित में किस शब्द से जाना जाता है? पहला है ट्रोमा, दूसरा है इम्नीसिया और तीसरा है कोमा और इनमें से कोई नहीं। देखिए पूर्ण स्मृति लोप जो होता है बी ऑप्शन एमनीसिया, एमनीसिया जो होता है पूर्ण स्मृति लोप होता है। अगला देखते हैं, गाय के दूध का रंग किसकी मौजूदगी के कारण पीला होता है? पहला है जैथोफिल, दूसरा है राइबोफ्लेविन, तीसरा है राइबो राइब्यूलोस और चौथा है कैरोटीन। तो गाय का दूध पीला होने का कारण क्या है? डी ऑप्शन कैरोटीन। कैरोटीन के कारण जो होता है गाय के दूध का रंग पीला होता है।
अगला देखते हैं, मनुष्य में एम्प्ला एम्प्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तन द्वारा सामान्यतः कौन सा अंग प्रभावित होता है? मनुष्य में एम्प्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तन के कारण समानता कौन सा अंग प्रभावित? पहला हृदय, दूसरा फेफड़ा, तीसरा वृक्क, चौथा यकृत। तो यकृत जो होता है एम्फा एफ्लाटॉक्सिन एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्त से जो होता है यकृत की, यकृत अंग प्रभावित होता है, यकृत अंग प्रभावित होता है। अगला देखते हैं, सुअरों को मानव रिहायशी क्षेत्रों से दूर रखने के उन, किसके उन्मूलन में सहायक होता है? सुअरों को मानव रिहायशी क्षेत्रों से दूर रखना किसके उन्मूलन में सहायक होता है? पहला मलेरिया, दूसरा जापानी इंसेफ्लाइटिस, तीसरा जो है फीलपांव, चौथा है पोलियो। तो सुअरों को मानव रिहायशी क्षेत्रों से दूर करने के लिए जो है जापानी इंसेफ्लाइटिस के उन्मूलन में सहायक होता है। आइए इक्यानवे नंबर देखते हैं, दूध का धवल रंग निम्नलिखित में से किसके कारण उपस्थित होता है? दूध का धवल रंग निम्नलिखित में किसकी उपस्थिति के कारण होता है? पहला है लैक्टोज, दूस, दूसरा है एम एम एल्बुमिन, तीसरा है कैरोटीन और चौथा है कैसीन। तो कैसीन के कारण जो है दूध का धवल रंग होता है। अगला देखते हैं बानवे नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा स्कर्वी रोग के इलाज में उपयोगी होता है? पहला आम है, पपीता है, ती, तीसरा आंवला है, चौथा है बेर। तो आंवला स्कर्वी जो है निम्नलिखित में से स्कर्वी रोग स्कर्वी रोग के स्कर्वी रोग के इलाज के लिए जो है आंवला उपयोगी होता है। तिरानवे नंबर देखिए, नवजात बच्चों के लिए सबसे आदर्श भोजन निम्नलिखित में क्या है? पानी है, चीनी है, शहद है, दूध है। तो नवजात बच्चों के लिए सबसे आदर्श भोजन जो है दूध है। आइए चौरानवे देखते हैं, बच्चों को निम्न रोगों की प्रतिरक्षा प्रतिरक्षित करने के लिए डी टी पी को अंतःपेशीय रूप में दिया जाता है। तो ये किस लिए? मधुमेह, कैंसर, रेबीज और काली खांसी। किसके लिए होता है? डी टी पी किसके लिए होता है? डी काली खांसी के लिए। बच्चों को जो है रोग प्रत्यक्षी करने के लिए डी टी पी अंतःपेशीय रूप में दिया जाता है, तो काली खांसी से बचने के लिए ये टीका है। अगला देखते हैं, मलेरिया मादा एनाफिलीज से फैलता है, इसकी खोज किसने की थी? तो इसकी जो होती है रॉबर्ट कोच, रोनाल्ड रॉस या एडवर्ड जेनर या लुइस पास्चर। इसका बी ऑप्शन है रोनाल्ड रॉस, पहले पीछे भी आ चुका है। मा, मलेरिया मादा एनाफिलीज से क्या फैलता है, इसकी खोज किसने की थी? रोनाल्ड रॉस ने। आइए देखते हैं छियानवे नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा रोग बैक्टीरिया से होता है? देखिए तपेदिक, पीलिया, चेचक या मम्मस मम्पस।
तो इसमें जो होता है मम्पस होता है। तो इसमें देखिए, इसमें तपेदिक दिया है, पीलिया दिया है, चेचक दिया है, मम्पस दिया है। तो इसमें देखिए बैक्टीरिया से क्या होता है, तपेदिक। तपेदिक जो होता है बैक्टीरिया से होता है, बहुत इंपॉर्टेंट, इसको याद रखिए। तपेदिक जो है बैक्टीरिया से जो है तपेदिक होता है। आइए सत्तानवे नंबर देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक कवक एवं उच्च पादप की जड़ों के बीच उपयोगी कार्यात्मक संबंध को दर्शाता है? पहला है जैव उर्वरक, दूसरा है कोरेलाइट जड़, तीसरा है लाइकेन, चौथा है माइकोराइजा। तो इसमें निम्नलिखित में से कौन सा एक कवक एवं एक उच्च पादप की जड़ों के बीच उपयोगी कार्यात्मक संबंध को दर्शाता है? तो माइकोराइजा, माइकोराइजा डी ऑप्शन कवक और उच्च पादपों की जड़ों के बीच जो है उपयोगी कार्यात्मक संबंध दर्शाता है। अगला देखते हैं, कौन एक जीवित जीवाश्म कहलाता है? पहला है ड्राइटो ड्रायोटेरिस, दूसरा है साइकस, तीसरा है पाइनस और चौथा है जिंकंगो। तो इसमें एक जीवित जीवाश्म कौन है? जिंकिंगो, डी ऑप्शन है जिंकिंगो जो है जी, जीवित जीवाश्म है। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा फल अनिसे अनिसेक फलनीय है? निम्नलिखित में से कौन सा फल जो है अनिसेक फलनीय है? तो इसमें देखिए केला है, सेब है, सहतूत है, स्ट्रॉबेरी है। इसमें केला, केला जो होता है अनिसेक फली है। अगला देखते हैं, किस पौधे में बीज होता है लेकिन फल नहीं होता? पहला देखिए ईख, मूंगफली, दूसरा बद, तीसरा बादाम, चौथा साइकस। किस पौधे में बीज होता है लेकिन फल नहीं? तो ये है साइकस। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा है तो आप लोग इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। अगर कोई आप लोगों को दिक्कत महसूस हो रही है तो इस पर कमेंट करिए। ये BIOLOGY के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आने वाले एग्जाम्स में आपको इससे क्वेश्चन ज़रूर मिलेंगे। अगर आप लोगों को पसंद आ रहा है तो हम इससे वीडियो बनाएंगे और ज़्यादा इसमें आगे और सीरीज लाएंगे। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।